Guys welcome to John Academy this is Shahul John. आज हम पढ़ने जा रहे हैं NIOS history chapter 12 class twelfth के लिए। ये इस वीडियो का, ये इस चैप्टर का सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट हम पहले ही बना चुके हैं। ये ट्वेल्थ चैप्टर है जिसका नाम है प्रशासनिक प्रणाली और संस्थाएँ। ये है सेकंड पार्ट। फर्स्ट पार्ट के लिए आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो पढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं हम। तो हमें यहाँ से पढ़ना है सेकंड पार्ट से, अलाउद्दीन खिलजी के बाजार सुधार। यह एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसको मैंने जो हाईलाइट कर दिया है लाइन को, इसको आपको पॉइंट वाइज ही लिखना है। जैसे कि ये फर्स्ट पॉइंट हो जाएगा, ये सेकंड पॉइंट हो जाएगा, ये थर्ड, ये फोर्थ। तो इस तरीके से लिखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अलाउद्दीन खिलजी के बाजार सुधार क्या थे वो हम इसमें पढ़ेंगे। अलाउद्दीन खिलजी के बाजार सुधार प्रशासनिक और सैन्य आवश्यकताओं के अनुकूल थे। तो अलाउद्दीन खिलजी ने जो भी बाजार सुधार करे थे वो प्रशासनिक और सैन्य आवश्यकताओं के अनुकूल थे, यानी कि उनके लिए सही थे। अलाउद्दीन खिलजी कमोबेश ऐसा पहला शासक था जिसने कीमत नियंत्रण की समस्या पर सुव्यवस्थित ढंग से ध्यान दिया। तो अलाउद्दीन खिलजी ने क्या करा, कीमत नियंत्रण की समस्या पर ध्यान दिया और लंबी अवधि तक कीमतों को स्थिर रखने में कामयाब रहा। और उसने ऐसी स्कीम बनाई कि जो कीमत थी बहुत समय तक, एक लंबे समय तक स्थिर रही, यानी, यानी कि वस्तुओं की कीमतें नहीं बढ़ी। सुल्तान कम खर्च पर विशाल सेना की भर्ती कर सका। और अलाउद्दीन खिलजी ऐसा था जिसने कम पैसा खर्च करा सेना पर और एक बड़ी सेना रख सका। यहाँ से फोर्थ पॉइंट है, अलाउद्दीन ने अनाजों से लेकर कपड़ा, दासों, मवेशियों आदि तक सभी वस्तुओं की कीमतें निर्धारित की थी। तो अलाउद्दीन खिलजी ने क्या करा था, कपड़े, दासों, मवेशी आदि सभी वस्तुओं की कीमतों को उसने निश्चित कर दिया था, फिक्स कर दिया था। नेक्स्ट पॉइंट है, उसने दिल्ली में तीन बाजार स्थापित किए। पहला बाजार स्थापित किया खाद्यान्नों के लिए, यानी कि खाने पीने की वस्तुओं के लिए। दूसरा बाजार स्थापित करा उसने कपड़ों के लिए तथा महंगी वस्तुओं के लिए, जैसे कि चीनी, घी, तेल, मेवे के लिए। और तीसरा बाजार उसने स्थापित करा घोड़ों, दासों, मवेशियों के लिए। नेक्स्ट पॉइंट है, खाने की वस्तुओं की कीमतों पर नियंत्रण रखने के लिए अलाउद्दीन ने ना सिर्फ गांव से अनाज, अनाजों की आपूर्ति करने और अनाज व्यापारियों द्वारा शहरों तक तक इसको ले जाने, बल्कि नागरिकों को इसके उचित वितरण करने पर भी नियंत्रण रखने की कोशिश की। यानी कि अलाउद्दीन खिलजी ने क्या करा, खाने पीने की चीजें जैसे कि चावल, गेहूं, इन सबको आपूर्ति तो करी थी और शहरों तक पहुंचाने के लिए उस पर पूरा का पूरा कंट्रोल अलाउद्दीन खिलजी का रहता था। अलाउद्दीन ने यह सुनिश्चित करने की भी कोशिश की कि सरकार के पास खाद्यान्न का उचित भंडार रहे। उसने ये भी ऐसा करा कि ऐसा ना हो कि अनाज इधर उधर पड़ा रहे, बल्कि ऐसा उसके पास भंडार हो, भंडारण के लिए एक जगह होनी चाहिए जहां पर वो अनाज को रख सके, ताकि व्यापारी बनावटी कमी बताकर कीमतों में वृद्धि ना कर सके अथवा लाभ लाभ कमा ले। तो ये करा इन्होंने व्यापारियों के लिए। दिल्ली और छैन जो कि राजस्थान में था, में अन्न भंडारों की स्थापना भी की गई। बाजारों, बंजारों को नियमित रूप से खाद्यान्न की आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए कुछ नियम बनाए गए। तो खाद्यान्नों की आपूर्ति करने के लिए एक नियम बना दिया। सभी खाद्यान्नों को बाजार मंडियों में लाया जाता था और उन्हें सरकारी कीमतों पर ही बेचा जाता था, यानी कि जो कीमत ठहराई जाती थी उसी कीमत पर वस्तु को बेचा जाता था। सभी वस्तुओं की पर्याप्त आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए सभी व्यापारियों का पंजीकरण किया जाता था कि कौन-कौन से व्यापारी वस्तु को बेच रहे हैं, उनका रजिस्ट्रेशन यानी कि पंजीकरण कराया जाता था और उनसे इस बारे में दस्तावेज लिया जाता था कि वे वस्तुओं की निर्धारित मात्रा प्रत्येक वर्ष सराय अदल के रूप में लाया करेंगे। उनसे ये बारे में भी दस्तावेज लिया जाता था कि वस्तुओं का जो निर्धारित मात्रा है उसको किसके रूप में लाएंगे, सराय अदल। सबसे पहले आप आगे बढ़ने से पहले Shahul John चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपसे कोई भी नोटिफिकेशन ना छूटे किसी भी सब्जेक्ट की। आगे बढ़ते हैं। महंगी वस्तुओं के लिए अधिकारी, अमीरों, मालिकों आदि को इनकी आय के अनुसार इन महंगी वस्तुओं को खरीदने के लिए परमिट जारी करता था। तो महंगी वस्तुओं के लिए अधिकारी, अमीरों, मालिकों आदि के लिए आय के अनुसार उनकी महंगी वस्तुओं को खरीदने के लिए एक परमिट जारी किया जाता था। लास्ट पॉइंट है इसी का, क्योंकि सात आठ पॉइंट आते हैं एग्जाम में लिखने के लिए, तो आपको लिख लेना है। तीसरे बाजार में घोड़ों, मवेशियों और दासों की खरीद फरोख्त होती थी, जैसा हमने अभी पढ़ा था। उचित कीमतों पर अच्छी कीमत के घोड़ों की आपूर्ति सेना के लिए महत्वपूर्ण थी। अलाउद्दीन ने शक्तिशाली मध्यस्थ अथवा दलालों को हटा दिया था। अलाउद्दीन खिलजी ने क्या करा, शक्तिशाली मध्यस्थ जो बीच में आते हैं मिडल मैन, उनको हटा दिया और ब्रोकरों यानी कि दलालों को भी हटा दिया था। तो ये थे अलाउद्दीन खिलजी के बाजार सुधार। फिर आता है पॉइंट, टॉपिक आता है मुगल कालीन प्रशासनिक ढांचा कैसा था। तो मुगलों ने एक नई क्षेत्रीय इकाई बनाई जिसे सूबा कहा जाता था। तो मुगल कालीन प्रशासनिक ढांचा यानी कि मुगलों ने क्या बनाया, एक सूबा बनाया, क्षेत्रीय इकाई बनाई जिसे सूबा कहते थे। जागीर और मनसब प्रणाली के संस्थानों को भी मुगलों द्वारा ही, जागीर और मनसब प्रणाली को किसने शुरू करवाया, मुगलों ने, ठीक है, उन्होंने किया था। तो केंद्रीय प्रशासन उनका कैसा था, तो यहाँ से देखते हैं, पूरा पॉइंट ही लिख लेंगे यहाँ पर हम कि सम्राट, सम्राट के बारे में, सम्राट प्रशासन का सर्वोच्च प्रधान था, उसके नियंत्रण में सभी सैन्य और न्यायिक शक्तियां थी। तो सारी न्यायिक और सैन्य शक्ति उसी के हाथ में थी, सम्राट के हाथ में। मुगल प्रशासन में सभी अधिकारी अपनी शक्ति और स्थिति के लिए सम्राट के प्रति उत्तरदायी थे। तो मुगल प्रशासन जब था तो सभी अधिकारी अपनी शक्ति और स्थिति के लिए सम्राट पर निर्भर रहा करते थे। ये आपको लिख लेना है, स्टोरी वाइज आपको वैसे भी याद हो जाएगा। सम्राट को यह अधिकार था कि वह अपनी इच्छा शक्ति से अधिकारियों की नियुक्ति करता था। तो सम्राट को यह अधिकार मिला हुआ था कि वह अपने मनपसंद से, अपनी पसंद से अधिकारियों को, अधिकारियों को चुने, उनकी पदोन्नति करता था, यानी कि उनकी पोस्ट बढ़ाता था, इंक्रीमेंट करता था और उन्हें हटा सकता था। सम्राट पर संस्थागत या अन्यथा कोई दबाव नहीं था। सम्राट पर संस्थागत कोई दबाव नहीं हुआ करता था। सम्राट अपने कार्य सुगमता से कर सके इसके लिए कुछ विभाग बनाए गए थे। सम्राट अपने काम आसानी से अच्छे से कर सके इसके लिए डिपार्टमेंट बनाए गए, विभाग बनाए गए। ये किसके बारे में पढ़ रहे हैं, मुगल के बारे में। फिर आता है वकील और वजीर। इसमें भी पूरा पॉइंट ही जहां तक होगा मैं अंडरलाइन करूंगा आपके लिए। वजारत अथवा वकीलत, दोनों शब्दों का प्रयोग एक ही अर्थ में किया जाता है। वजारत बोलो या वकीलत, दोनों का मतलब एक ही है। का स्थान दिल्ली सल्तनत के दौरान भी कुछ रूपों में मौजूद था। जैसा आप पहले पढ़ चुके हैं वजारत के बारे में, वजीर था, वजारत बोलो या वजीर बोलो एक ही बात है। वजीर का पद दिल्ली सल्तनत में अफगान शासकों के काल में अपनी उत्कृष्ट स्थिति खो चुका था। तो वजीर का पद हुआ करता था पहले सुल्तानों में, जैसा कि आपने पढ़ा था फर्स्ट पार्ट में, वो अपनी स्थिति खो चुका था। वजीर के पद को मुगल, मुगलों ने फिर चालू किया। तो सुल्तानों के समय में भी वजीर हुआ करता था, फिर मुगल, फिर वो खत्म हो गया था वो पोस्ट, फिर दोबारा मुगलों ने चालू करा वजीर का वो की पोस्ट को। बाबर और हुमायूं के वजीर अत्यधिक शक्तिशाली थे। तो बाबर के और हुमायूं के जो वजीर थे वो अधिक शक्तिशाली थे। अकबर के मंत्री बैरम खां के काल में व-, वकील वजीर को अस-, असीमित शक्ति प्राप्त थी। तो अकबर के मंत्री थे बैरम खान और उसमें वकील या वजीर को असीमित शक्ति प्राप्त हुआ करती थी। पर आपको लिख, लिखना है ये शॉर्ट में और इतना लिख लेना है कि वजारत का मतलब वकीलत या वजीर, जो कि सुल्तानों के भी समय में भी होता था और मुगलों के समय में भी।
फिर आता है पॉइंट दीवाने कुल। दीवाने कुल मुख्य दीवान था, यह राजस्व वित्त के लिए उत्तरदायी था। अकबर ने दीवान को राजस्व शक्तियाँ सौंपकर दीवान के कार्यालय को मजबूती प्रदान की। इतना ही बहुत है। दीवान कुल मुख्य दीवान था, यह राजस्व वित्त के लिए उत्तरदायी था। राजस्व क्या मतलब क्या होता है? राज्यों से लिया गया टैक्स, और वित्त के लिए उत्तरदायी था। कौन लेता था वित्त या राजस्व या टैक्स कौन लिया करता था राज्यों से? दीवान कुल। अकबर ने दीवान को राजस्व शक्तियाँ सौंपकर दीवान के कार्यालय को मजबूती भी प्रदान करी थी। फिर आते हैं मीर बख्शी। मीर बख्शी सेना के प्रशासन के सभी मामले देखता था। जो भी सेना के प्रशासन के से संबंधित मामले कौन देखता था? मीर बख्शी। मनसबदारों की नियुक्ति के आदेश अथवा उनके वेतन के कागजातों को समर्थन प्रदान करता था, उन्हें स्वीकृति, स्वीकृत करता था। और मीर बख्शी और क्या करता था? मनसबदारों को चुनता था, नियुक्त करता था, आदेश देता था, उनके वेतन के कागजातों को समर्थन प्रदान करता और उन्हें स्वीकृति भी देता था। वह इस बात पर भी सख्ती से निगरानी रखता था कि मनसबदारों द्वारा शस्त्रों का और युद्ध सामग्री का उचित रखरखाव किया जा रहा है। वो ये भी देखता था क्या मनसबदार शस्त्रों का यानी कि हथियारों का या युद्ध की सामग्री का अच्छे से प्रयोग कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। और सेवा मांगने वाले नए सदस्यों को सम्राट के सामने मीर बख्शी द्वारा प्रस्तुत किया जाता था। जो सेवा मांगते थे तो उनको भी मीर बख्शी पेश करता था सम्राट के सामने। ये तो पूरा आप लिख सकते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट है सदर उस सदर। सदर उस सदर पुरोहित संबंधी विभाग का मुखिया था। तो कौन था? पुरोहित का मतलब पंडित या पास्टर, पुरोहित। तो उनका कौन था विभाग का हेड हुआ करता था? सदर उस सदर, यानी कि जो पुरोहित का डिपार्टमेंट था उनका हेड कौन था? सदर उस सदर। उसका मुख्य कार्य शरीयत के कानूनों की रक्षा करना था। सदर का कार्यालय योग्य व्यक्तियों और धार्मिक संस्थाओं के भत्ते और वजीफे, वजीफे बांटा करता था। तो सदर का जो कार्यालय क्या होता था? योग्य व्यक्ति को धार्मिक संस्थाओं को भत्ते भी बांटता था और वजीफे, वजीफे भी बांटा करता था। तो आप इसमें इतना लिख सकते हैं। फिर आता है मीर सामा। मीर सामा शाही कारखानों का प्रभारी अधिकारी था। उसकी शाही परिवार के लिए सभी प्रकार की खरीदारी करना और उनके भंडार की जिम्मेवारी थी। तो मीर सामा कौन होता, कौन होता था? मीर सामा कौन होता था? जो शाही कारखानों का प्रभारी अधिकारी, उसकी शाही परिवार के लिए सभी प्रकार की खरीदारी करता था, भंडारण यानी कि इकट्ठा करता था। वह शाही परिवार के लिए उपयुक्त हेतु विभिन्न वस्तुओं के उत्पादन पर भी निगरानी रखता था। जो भी उत्पादित होती थी वस्तुएँ उसके लिए भी निगरानी कौन रखता था? मीर सामा। तो आपको ये लिख लेना है। ये थे मुगलकालीन प्रशासनिक ढांचे के बारे में, उसके केंद्रीय प्रशासन के बारे में एग्जाम में आता है, ये लिखना है आपको। और साथ ही साथ Shahul John चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। अब आगे बढ़ते हैं, प्रांतीय प्रशासन। अकबर ने मुगल साम्राज्य को 12 प्रांतों अथवा सूबों में विभाजित किया था। तो 12 प्रांतों में और 12 सूबों में विभाजित करा था मुगल साम्राज्य ने। अभी ये प्रांत कौन से थे? इलाहाबाद, आगरा, अवध, अजमेर, अहमदाबाद, बिहार, बंगाल, दिल्ली, काबुल, लाहौर, मालवा और मुल्तान। बाद में अहमदनगर, बरार और खानदेश को भी शामिल कर लिया गया। और इसमें फिर कितने हो गए? इसमें सूबों की संख्या, प्रांतों की संख्या 20 हो गई। प्रत्येक सूबा सूबेदार अथवा प्रांतीय गवर्नर के अधीन था। जो प्रत्येक सूबा हुआ करता था वो प्रांतीय गवर्नर के अधीन था। ये सम्राट द्वारा सीधे नियुक्त किए जाते थे। तो सम्राट द्वारा सीधे नियुक्त कौन किया जाता था? सूबेदार को नियुक्त किया जाता था डायरेक्ट। सूबेदार बोलो या गवर्नर, एक ही बात है। सूबेदार प्रांत का प्रधान होता था तथा वह सामान्य कानून और व्यवस्था, आपको ये ऐसे लिखना है कि पहले लिख देना आप सूबेदार, फिर एरो डालना या एरो बनाना, उसके बाद से लिख लेना कि सूबेदार कौन होता था। तो सूबेदार प्रांत का प्रधान होता था तथा वह सामान्य कानून और व्यवस्था बनाए रखने के लिए जिम्मेदार था। वह कृषि, व्यापार और वाणिज्य को बढ़ावा देता था। कृषि को, व्यापार को और वाणिज्य को बढ़ावा देता था तथा राज्य का राजस्व भी बढ़ाता था। वह विद्रोहियों का दमन करता था करता और अभियानों की सेना मुहैया कराता था। तो कौन कराता था? सूबेदार। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, सूबे में राजस्व विभाग का प्रमुख दीवान होता था, उसकी नियुक्ति सम्राट द्वारा की जाती थी। वह स्वतंत्र अधिकारी था, उसे सूबे में राजस्व संग्रहण का कार्य देखना पड़ता था और वह सभी व्यय का लेखा जोखा रखता था। तो सूबे में जो राजस्व विभाग का प्रमुख दीवान होता था, कौन होता था? प्रमुख दीवान होता था। उसकी नियुक्ति कौन करता? आपको दीवान लिखना है, फिर उसके बारे में लिखना है, ठीक है। तो उसका लेखा जोखा वो ही करता था। फिर आता है बख्शी। बख्शी सूबे के मनसबदारों द्वारा देखरेख किए जा रहे घोड़ों और सिपाहियों की जांच और निरीक्षण के लिए जिम्मेदार था। आपको बख्शी लिखना है, फिर एरो डालना है, फिर ये लिखना है। वह मनसबदारों तथा सिपाहियों दोनों के वेतन बिल जारी करता था। तो मनसबदारों के और सिपाहियों के वेतन को जारी करता था बख्शी।
फिर है प्रांतीय स्तर पर केंद्रीय सदर सुदर के प्रतिनिधि को सदर कहते थे। आपको इसमें भी क्या करना है, सदर लिखकर एरो लिख बनाना है, उसके बाद लिखना है। यह उन लोगों के कल्याण के लिए जिम्मेदार था जो धार्मिक गतिविधियों और शिक्षा के कार्यालय में लगे हुए थे। वे न्याय विभाग का कार्य भी देखते थे। तो जो सदर होता था वो धार्मिक गतिविधियों को और शिक्षा के कार्यालय में लगे और लगे हुए लोगों को और वे न्याय विभाग के कार्य को देखता था। कौन देखता था? सदर देखता था। इस हैसियत से वे काजियों के कार्य की भी देखरेख करते थे, देखरेख करते थे। फिर है स्थानीय प्रशासन के बारे में। प्रांत अथवा सूबे सरकारों में विभाजित थे। प्रांत किसमें विभाजित थे? प्रांत और सूबे सरकारों में विभाजित थे और सरकार परगना में विभाजित थी। गांव प्रशासन की लघु लघुतम इकाई में विभाजित थे, यानी कि बटे हुए थे। सरकार स्तर पर दो महत्वपूर्ण अधिकारी थे। पहला अधिकारी था फौजदार, दूसरा था अमल गुजार। तो फौजदार था पहला। फौजदार कौन होते थे? फौजदार की नियुक्ति शाही आदेश द्वारा होती थी। कभी कभी एक सरकार में कई फौजदार होते थे। कभी कभी इनके क्षेत्राधिकार दो सरकारों में होते थे, जबकि ये दोनों अलग अलग सूबों के होते थे। फौजदारी एक प्रशासनिक प्रभाग होता था, जहां सरकार का क्षेत्रीय और राजस्व प्रभाग होता था। तो फौजदारी में प्रशासनिक विभाग प्रभाग को डाला गया था। फिर नेक्स्ट है अमल गुजार अथवा आमिल राजस्व संग्राहक होता था। तो अमल गुजार कौन होता था या आमिल कौन होता था? राजस्व संग्राहक, यानी कि जो राजस्व को इकट्ठा, यानी कि टैक्स को इकट्ठा करता था राज्यों से। उसका कार्य राजस्व का मूल्यांकन करना था, यानी कि इवैल्यूएट करना कि कितना टैक्स आया है, और राजस्व संग्रहण की देखरेख करना, इकट्ठा करना टैक्सेस को। उससे आशा की जाती थी कि वह खेती योग्य भूमि को बढ़ाएगा। और अमल गुजार से ये आशा करते थे कि वो खेती योग्य, जो खेती योग्य भूमि है उसको बढ़ाएगा और किसानों को स्वेच्छा से राजस्व का भुगतान करने के लिए प्रेरित करेगा। और ये माना जाता था कि वो किसानों को ऐसा प्रोत्साहित करेगा कि किसान किसान खुद ही राजस्व का भुगतान करेंगे। वह सभी लेखा जोखा रखता था और प्रांतीय दीवान को प्रतिदिन प्रा, प्राप्ति और व्यय की रिपोर्ट भेजता था। सभी की देखरेख करता था, लेखा जोखा रखता था और प्रांतीय दीवान को प्रतिदिन डेली के डेली प्रांतीय दीवान को कितना पैसा आया, कितना पैसा खर्च हुआ, उसकी रिपोर्ट भी भेजता था।
फिर आता है परगना, परगना स्तर पर शिकदार कार्यपालक अधिकारी। तो आपको ये इसमें एरो डाल के लिखना है, परगना स्तर में शिकदार। तो शिकदार के बारे में पढ़ रहे हैं, कौन था? परगना स्तर पर शिकदार कार्यपालक अधिकारी होता था। वह राजस्व संग्रहण के कार्य में अमीलों की सहायता करता था। तो जो ये क्या करता था, जो रा, राजस्व इकट्ठा कर रहे हैं अमिल, अमिल उनकी सहायता करता था। और आमिल परगना स्तर पर राजस्व संग्रह का कार्य देखते थे और जो आमिल थे वो राजस्व इकट्ठा करते ही थे। कानूनगो परगना में भूमि संबंधी सभी रिकॉर्ड रखता था। कानूनगो जो होता था परगना में भूमि संबंधी सभी रिकॉर्ड रखता था। मुख्य शहरों में कोतवालों की नियुक्ति शाही सरकार द्वारा की जाती थी और शहरों में कोतवालों की नियुक्ति, कोतवालों को चुना जाता था सरकार द्वारा, शाही सरकार द्वारा, तथा वह कानून और व्यवस्था का प्रभारी होता था। वो कानून का, व्यवस्था का भी प्रभारी होता था। वह शहर में आने और शहर से बाहर जाने वाले लोगों को रिकॉर्ड रखने के लिए एक रजिस्टर रखता था कि को कितने लोग बाहर गए हैं, कितने लोग शहर में आए हैं, उनका रिकॉर्ड रखता था वो। फिर है मुकद्दम। तो मुकद्दम कौन थे? मुकद्दम गांव का मुखिया होता था और पटवारी गांव के राजस्व का रिकॉर्ड रखता था। वह अपने क्षेत्रों में कानून व्यवस्था को बनाए रखने अथवा राजस्व संग्रहण में जमींदारों की सेवाएं लेते थे। और जो मुक-, मुकद्दम कौन होते थे? पटवारी गांव के होते थे और राजस्व रिकॉर्ड रखते थे। तो अपने क्षेत्रों में कानून और व्यवस्था बनाए रखने के लिए और राजस्व संग्रह में जमींदारों की सेवाएं भी वो लेते थे। फिर था किलेदार। किलों की रखवाली किलेदार नामक अधिकारी करता था। तो किले की रखवाली कौन करता था? किलेदार। वह किले की सामान्य प्रशासन अथवा उसको जागीर में दिए गए क्षेत्रों का प्रभारी होता था। तो किले के सामान्य प्रशासन में और जागीर में दिए गए क्षेत्रों के प्रभारी होता था। फिर है मुत-, मुत्तासद्दी। पतन प्रशासन प्रांतीय अधिकारी से मुक्त था। पतन के गवर्नर को मुत्तासद्दी कहते थे, जिसकी नियुक्ति सीधे सम्राट द्वारा की जाती थी। मुत्तासद्दी को कौन अपॉइंट करता था, चुनता था? सम्राट। मुत्तासद्दी माल पर एक, एक माल पर कर एकत्र करता था। तो जो भी टैक्स होता था वो माल पे इकट्ठा करता था और वह सीमा शुल्क कार्यालय की देखरेख करता था। सीमा शुल्क कार्यालय की भी देखरेख करता था मुत्तासद्दी। वह पतन की टकसाल की देखरेख, देखरेख भी करता था। तो ये हमारा टॉपिक, हमारा ये पार्ट सेकंड यहीं कंप्लीट होता है। मेन इसमें जो हमने पढ़ा था टॉपिक वो एक तो ये है मुगलकालीन प्रशासन ढांचा आपको ये याद रखना है, और अलाउद्दीन खिलजी के बाजार सुधार। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो Shahul John चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने फ्रेंड्स से इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।